इन दोर के लसूरिया थाना शेत्र के सैटलाइट सीटी में रहने वाली प्यूटी पाला संचालिका की पास में ही रहने वाले बदमाश रोहित ने चाको उपाल कर हत्या कर दी सूचना के बाद मौके पर पहुची पुलीस ने शर्व को बरामत कर पॉस माटम के लिए एमवा स्पताल भीजवाया है वही आरोपी रोहित को हिरासत में लिया गया देर रात लसूडिया थाना शेत्र के सैटलाइट सीटी कॉलोनी में रहने वाली उशा राठोर नामक महिला कला देद कर हत्या कर दी गई सूचना के बाद मौके पर पहुची पुलीस ने शर्व को बरामत कर लिया वही आरोपी जोहित को अपनी हिरासत में ले लिया है बताया जा रहा है कि ब्यूटी पालर संचाली का उशा राठोर को पास में ही रहने वाला रोहित आय दिन परशान कर रहा था एक तरफ आप प्यार की चलते पूर्व में भी रोहित के खिलाफ थान अलसूडिया में शिकायत की गई थी दिसके बाद पुलीस ने रोहित के खिलाफ कारवा ही की थी इसी की इस रंजिश को लेकर रोहित ने हत्याकान को अंजाम दे दिया दूसरी दुखान पर मम्मी थी वहां पर रोहित नाम का था उसने चाकू मार दिये पूरानी रंजिश के चलते हैं ये पहले परिशान किया करता था तो हम लोगों ने इसको पुलीस में बंद करवा जिया था फिर उसके बाद साल दिर साल बाद निकल के फिर आया और अचानक से मम्मी बाहा टेल रही थी उसके दुबान की और उसने चाकू सो हमला कर दिया सेटलाइट कालोनी में ब्यूटी पारलल में काम करने वाली एक महिला को एक आदमी ने रोहित नाम के आदमी ने धारगार हतियार से हमला करके इसको फोट पहुंचाई थी महिला गायल वर्ष्था में अस्पताल में बरती हुए थी और इसकी मौत हो गई है अभी और ये रोपी को अभी हमने हिराशत में ले लिया है घटना के कारणों का पता लगाया जा रहा है ब्यूरे रिपोर्ट दबंग नीउस